हाय गाइस, क्या हाल है आप सब? क्या चुका है एक बहुत शानदार तड़कती भड़कती सी वीडियो के साथ में। मेरा नाम है आर्यन और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hyundai Creta के बारे में। तो गाइस आप अपने सामने देख सकते हैं ये Hyundai Creta का SX variant है जो कि इसका Second Top Model है। तो गाइस SX optional से जो नीचे वेरिएंट आता है वो है SX। तो आज इसके सारे Interior Exterior Features से बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले फ्रंट से बात कर लेते हैं। क्रोम ग्रिल आपको मिल जाती है, Hyundai का लोगो मिल जाता है सेंटर में। हेडलाइट सेटअप की अगर यहाँ पे बात कर लेते हैं तो आपको एलईडी डीआरएस मिल जाते हैं। प्रोजेक्टर यहाँ पे आपको एलईडी हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। नीचे आपको इसमें फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं, टर्न इंडिकेटर, सिल्वर कलर की फ्रंट स्किड प्लेट मिल जाती है। साइड प्रोफाइल से कुछ कार ऐसी आपको देखने को मिलती है। वाइट कलर हमेशा एवरग्रीन कलर है, बहुत शानदार लग रही है इस वाइट कलर में भी। ऊपर की तरफ अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे आपको सिल्वर कलर की रूफ रेल मिल जाती है और इसकी बहुत बड़ी सनरूफ मिल जाती है आपको यहाँ पे। बात कर लेते हैं और फीचर्स की, तो क्रोम आपको मिल जाते हैं डोर हैंडल्स, यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर के साथ में मिल जाते हैं बॉडी कलर्ड ORVMs। और अगर टायर्स की बात कर लेते हैं गाइज यहाँ पे तो आपको alloyweels देखने को मिलते हैं कुछ इस शेप में। बात करें यहाँ पे तो 215 60 R seventeen, seventeen inch के आपको alloyweels देखने को मिल जाते हैं। जे के टायर्स के यहाँ पे दिए गए हैं ये। अब ज़रा चलते हैं बैक प्रोफाइल में और बैक प्रोफाइल में देखते हैं क्या कुछ फीचर्स एंड ऑल लुक्स देख सकते हैं आप। बैक से भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम कार यहाँ पे लगती है ये Hyundai Creta। रियर ग्लास की बात करें तो आपको इसमें रियर वाइपर यहाँ पे मिल जाता है, रियर डिफॉगर देखने को मिलता है, ऊपर शार्क फिन एंटीना आपको देखने को मिल जाता है रूफ में। यहाँ पे Hyundai का लोगो, क्रेटा की बैजिंग मिल जाती है सेंटर में। यहाँ पे एक यहाँ पे लैंप दिया गया है, SX की बैजिंग मिल जाती है। यहाँ पे आपको इसके एलईडी टेल लैंप्स देखने को मिल जाते हैं। नीचे बात करें तो आपको यहाँ पे बैकलाइट और रिफ्लेक्टर दिया गया है और आपको इसमें चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं रियर बम्पर में। 190 mm की आपको मिल जाती है इस Hyundai Creta में ग्राउंड क्लियरेंस। गाइस मैं आपसे बता दूं ये SX पेट्रोल वेरिएंट में आज आपको दिखा रहा हूं मैनुअल में। तो इसकी एक्स शोरूम कीमत है 14.20 लाख रुपीस और दिल्ली में ऑन रोड आपको ये साढ़े सोलह लाख रुपए तक की पड़ती है। की की बात कर लेते हैं तो लॉक अनलॉक का बटन मिल जाता है, यहाँ से आप इसके बूट को ओपन कर सकते हैं होल्ड करके रखेंगे तो। और अगर बात करें यहाँ पे तो आपको ड्राइवर साइड डोर हैंडल पे रिक्वेस्ट सेंसर भी देखने को मिलता है। इंटीरियर से बात करें तो आप देख सकते हैं डुअल टोन डैशबोर्ड लुक आपको यहाँ पे दी गई है। अगर फ्रंट सीट्स की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले ड्राइवर साइड सीट की बात कर लेते हैं और यहाँ पे एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट देखने को मिलते हैं दोनों ही सीट में और हाइट एडजस्टेबल आपको ड्राइवर साइड सीट देखने को मिल जाती है। अगर डोर की बात कर लेते हैं तो ये भी आपको डुअल टोन डोर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और आप देख सकते हैं यहाँ पे चारों पावर विंडोज़ के बटन दिए गए हैं, लॉक अनलॉक का बटन, यहाँ से आप इसके ORVMs को इलेक्ट्रिकली एडजस्ट और फोल्ड कर सकेंगे। सिल्वर यहाँ पे आपको डोर अनलॉक्स दिए गए हैं, एक बॉटल होल्डर, कुछ पॉकेट स्पेस आपको यहाँ पे दिया गया है।
बात कर लेते हैं अब इंटीरियर की, तो मैं इंटीरियर में आ चुका हूँ। डुअल टोन डैशबोर्ड आपको देखने को मिल रहा है, बहुत ही शानदार premium D cut steering wheel आपको यहाँ पे दिया गया है। ये फ्लैट बॉटम लेदर रैप्ड आपको ये स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है। लेफ्ट साइड में ऑडियो के कंट्रोल्स, कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट जैसे फीचर, सेंटर में Hyundai का लोगो, राइट साइड में मिल जाता है आपको इसका क्रूज कंट्रोल। अब गाइस बात कर लेते हैं इसके एमआईडी की। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसका पुश स्टार्ट स्टॉप बटन। अगर आप इसको दबाते हैं तो आपकी एमआईडी ऑन हो जाती है। अगर एमआईडी ऑन करके देखो तो आप देख सकते हैं कुछ ऐसा एनिमेशन आपको देखने को मिलता है। 240 तक की स्पीडोमीटर में स्पीड लिमिट आपको देखने को मिल जाती है। लेफ्ट साइड में आपको आरपीएम मीटर मिल जाता है जिसमें 6000 आरपीएम तक की रेटिंग दी गई है। राइट साइड में आपको इसके फ्यूल मीटर वगैरह दिए गए हैं। बात कर लेते हैं और फीचर्स की। एसी वेंट दिया गया है राइट साइड में आपको यहाँ पे, नीचे आपको इसका हेडलाइट लेवलर देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं यहाँ पे तो 10.24 इंच की आपको टच स्क्रीन डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जिसमें एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसे सभी फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। टच रिस्पॉन्स की बात करें तो वो भी इसमें काफ़ी शानदार आपको देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं यहाँ पे तो आपको दो एसी वेंट ऊपर की तरफ देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे कुछ आपको यहाँ पे बटन भी दिए गए हैं जिससे आप इसके स्टीरियो को कंट्रोल से यहाँ से कर सकते हैं। नीचे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दिया जाता है। 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे दिया गया है, एक यूएसबी पोर्ट दिया गया है, एक लाइटनिंग केबल का पोर्ट दिया गया है। 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन में आपको कार देखने को मिलती है। ऐसा कुछ प्रीमियम गियर नोब आपका दिया जाता है यहाँ पे। यहाँ पे 360 व्यू भी दिया गया है इसके अंदर। और अगर मैं आपको दिखाऊं इसका रिवर्स पार्किंग कैमरा तो एक बार मैं इसको ज़रा रिवर्स गियर में डाल देता हूं तो आप देख सकते हैं ठीक ठाक क्वालिटी का आपको इसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा दिया जाता है। बात कर लेते हैं और फीचर्स की, तो यहाँ पे सेंटर में आपको दो कप होल्डर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे दिया गया है इसका ये हैंड ब्रेक। आर्म रेस्ट की बात करें तो ये सेंटर में आपको दिया गया है यहाँ पे। और इसके स्टोरेज की बात करें तो ये भी आपको ठीक ठाक यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और फीचर्स की बात करते हैं तो ज़रा ग्लव बॉक्स की बात करते हैं तो ग्लव बॉक्स देख सकते हैं आप, आपको ठीक ठाक स्पेस आपको इसमें दिया गया है। कूल ग्लव बॉक्स आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। मैनुअल आपको यहाँ पे day night rear view mirror देखने को मिलता है एस एक्स वेरिएंट में। यहाँ पे अगर सनवाइजर्स की बात करें तो ड्राइवर साइड सिर्फ एक टिकट होल्डर देखने को मिलता है। सेंटर में सनग्लास होल्डर यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। और बात करें यहाँ पे तो आपको ये दो लाइट दी गई हैं, एलईडी लाइट्स, और यहाँ पे दी गई है इसकी ये बहुत बड़ी सनरूफ, और पीछे आपको मून रूफ भी देखने को मिलती है। इस सेगमेंट में ये सबसे बड़ी सनरूफ यहाँ पे दी जाती है क्रेटा के अंदर। पैसेंजर साइड सनवाइजर्स में आपको वैनिटी मिरर दिया गया है। पैसेंजर साइड आपको फोल्डेबल ग्रैब हैंडल देखने को मिलता है, लेकिन ड्राइवर साइड कोई यहाँ पे ग्रैब हैंडल नहीं दिया गया है। अगर बात करें यहाँ पे तो मैंने सारे इंटीरियर की बात कर ली है गाइस। फ्रंट सीट की मैं अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है। अब मैं चलता हूँ पीछे की सीट पे, और मेरी हाइट है फाइव फीट इलेवन इंच, उस हिसाब से देखते हैं कि अगर इतनी हाइट का बंदा पीछे बैठता है तो उसे कितना स्पेस कुछ दिया जाता है।
पीछे के डोर में भी आपको एक बोतल होल्डर दिया जाता है, यहाँ पे पावर विंडो का बटन दिया जाता है। चार स्पीकर्स आपको इस कार में देखने को मिलते हैं। बात करते हैं यहाँ पे लेग स्पेस की, तो आप देख सकते हैं काफ़ी एम्पल ऑफ स्पेस आपको यहाँ पे दिया गया है। और बात कर लेते हैं लेग रूम की, तो वो भी आपको इसमें डिसेंट दिया गया है। यहाँ पे दो एसी वेंट्स आपको रियर में भी देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको यूएसबी पोर्ट भी दिया गया है और कुछ स्पेस। अगर बात कर लेते हैं यहाँ पे बम्प की, तो छोटा सा आपको यहाँ पे सेंटर में बम्प दिया गया है। सनरूफ आप देख सकते हैं बिल्कुल पीछे तक आपको यहाँ पे आनंद देगी अगर आप इसके अंदर पीछे भी बैठते हैं तो। फ्रंट डैशबोर्ड लुक आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है क्रेटा में रियर सीट से। यहाँ पे आपको फोल्डेबल ग्रैब हैंडल दिया गया है, एक लाइट दी गई है। अगर दूसरी साइड बात करें तो वहाँ पे भी आपको बिल्कुल ऐसे ही दिया गया है, ग्रैब हैंडल, फोल्डेबल और एक लाइट। यहाँ पे आपको इसमें कर्टेन्स भी देखने को मिल जाते हैं पीछे की साइड में, आप देख सकते हैं। ऐसे आप इनको इंस्टॉल कर सकते हैं और ऐसे वापस निकाल भी सकते हैं। तो ऐसे आप इसमें देख सकते हैं ये सब कुछ दिया गया है। अब ज़रा चलते हैं इसके बूट की तरफ और देखते हैं बूट में क्या कुछ स्पेस एंड ऑल दिया गया है। तो यहाँ पे इसका एक बटन है, आप उसके बूट को एक्सेस कर सकते हैं उससे। पार्सल ट्रे आपको इस वेरिएंट में देखने को मिलती है, देख सकते हैं आप। 433 लीटर्स का आपको इसमें मैसिव बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। एक लाइट भी दी गई है बूट में यहाँ पे। और बात कर लेते हैं यहाँ पे तो राइट साइड में नहीं दी गई, लेकिन यहाँ पे हुक ज़रूर आपको एक दिया गया है। अगर बात कर लेते हैं इसके स्पेयर व्हील की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पेयर व्हील दिया गया है। और ये आर सिक्सटीन एक प्रोफाइल छोटा टायर आपको यहाँ पे दिया गया है। कॉस्ट कटिंग करी है थोड़ी सी क्रेटा वालों ने, Hyundai वालों ने, पर चलिए कोई बात नहीं। तो गाइज़ ये थी यहाँ पे Hyundai Creta SX variant petrol में, और ऑन रोड आपको साढ़े सोलह लाख रुपए तक की ये पड़ती है दिल्ली के अंदर। गाइज़ अगर आपके हिसाब से इस वेरिएंट के फीचर्स आपके लिए बहुत हैं, अगर आप सेटिस्फाई होते हैं उन फीचर्स से, तो आप इस गाड़ी के लिए ज़रूर जा सकते हैं। तो कैसी लगी ये कार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Bye bye.